मेरे प्यारे देश वासियों, हम भारत मासियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं। हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाद भी करते हैं। इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मियावाकी। अगर किसी जगह की मिटी उबजाव नहीं रही हो तो मियावाकी तकनीक उस खेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है। मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो-तिन दसक में जैव विविद्रता का केंदर बन जाते हैं। अब इसका प्रसार भहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्स्वे हो रहा है। हमारे हाँ केरला के एक टीचर स्रिमार राफी रामनाज जी ने इस तक्निक से एक इलाके की तस्वीर ही मिदल दी। दरसल रामनाज जी अपने स्टूडेंट्स को प्रकृती और परियावरण के बारे में घैराई से समझाना चाहते थे। इसके लिए उनोंने एक हर्बल गार्डन ही बना डाला। उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है। उनकी इस काम्याबी ने उन्हें और भी प्रेना दी। इसके बाद राफी जी ने मियावा की तकनीक से एक मिनी फोरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम। अब इतना खुबश्रब नाम तो एक सिक्षक ही रख सकता है विद्यावनम। रामना जी के इस विद्यावनम में छोटी सी जगह में 115 वेराइटी के 450 से अधीक पैड लगाये गए। उनके स्टूडन्स भी इनके रख रखाव में उनका हाथ बटाते हैं। इस खुबस्वरत जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चे, आमनागरीक, काफी भीडू मरती हैं।